So hello guys, welcome to my channel guys. In this video I am going to tell you how to show multiple text in one TextView By Clicking Next Button And Previous Button. So let's see how to do this. So guys, सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं कि मैं आपको एग्जांपल यहाँ पे बताने वाला हूँ ताकि आप समझ सको। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने क्रिएट कर रखा है। यहाँ पे अगर आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या होगा कि आपका टेक्स्ट जो है नेक्स्ट टेक्स्ट यहाँ पे आपका शो हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ टेक्स्ट शो हो रहा है। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दूसरा टेक्स्ट शो हो रहा है गाइस। उसके बाद फिर से अगर आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे नेक्स्ट वाले बटन पे, तो तीसरा टेक्स्ट शो हो रहा है। जब तक आप जितना टेक्स्ट आप ऐड करना चाहेंगे मल्टीपल टेक्स्ट को आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, एक टेक्स्ट व्यू में शो करवा सकते हैं गाइस। तो देख सकते हैं मैंने यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए थ्री टेक्स्ट ऐड कर रखे हैं। तो थ्री लाइन्स में अगर थ्री बार यहाँ पे टैप करेंगे थ्री टाइम्स इस बटन पे, तो आपका यहाँ पे यहाँ पे एंड हो जाएगा टेक्स्ट गाइस। तो देख सकते हैं यहाँ पे एंड होते ही आपका यहाँ पे जो है बटन जो है यहाँ पे फॉल्स हो जाएगा। आप इसे क्लिक भी करेंगे तो यहाँ पे ये वर्क नहीं करेगा। उसके बाद यहाँ पे प्री प्रीवियस को आप टेक्स्ट को देख सकते हैं, यहाँ पे क्लिक करके देख सकते हैं। तो यहाँ पे भी अगर आपका यहाँ पे प्रीवियस जितने भी लास्ट तक है यहाँ पे स्टार्टिंग से वो स्टार्टिंग तक आ जाएगा, तो आपका ऑटोमेटिक ये है प्रीवियस बटन जो है यहाँ पे फॉल्स हो जाएगा। तो इस तरह से कैसे क्रिएट करते हैं Sketchware में, आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए बिना टाइम का इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे Sketchware को ओपन कर लेते हैं हम और यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट करेंगे गाइस। तो इस वीडियो को जितना हो सके उतना लाइक और शेयर करना ना भूलें गाइस, ताकि मैं इस तरह के इंटरेस्टिंग टॉपिक पे वीडियो बनाता रहूं। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैं इसका नेम देता हूँ multiple text show in one activity. Guys actually इसका मेन पर्पज़ है गाइस कि नेक्स्ट बटन और प्रीवियस बटन कैसे ऐड करते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं इसका दोनों टाइटल इसलिए दिया हूँ गाइस क्योंकि यहाँ पे मल्टीपल टेक्स्ट को भी शो करवा सकते हैं और साथ ही साथ यहाँ पे नेक्स्ट बटन और प्रीवियस बटन भी आप ऐड कर सकते हैं, तो इसलिए मैंने इसका टाइटल दिया गाइस। तो चलिए मैं क्रिएट पे क्लिक कर लेता हूँ और यहाँ पे आपको डिजाइनिंग कर लेना है सबसे पहले। तो हम क्या कर लेंगे कि सबसे पहले लीनियर एज को लेंगे, इसका हाइट जो है हम यहाँ पे 200 कर देते हैं यहाँ पे सिंपली। और 200 करने के बाद यहाँ पे एक फिर से लीनियर एज को ले लेते हैं और यहाँ पे क्या करते हैं एक बटन ले लेते हैं। इसके अंदर में हम क्या करेंगे कि एक लीनियर एज को लेंगे और इसका विड्थ जो है अभी हम मैच रैप कंटेंट कर देंगे और यहाँ पे हम एक और बटन ले लेंगे। तो ये बटन जो फर्स्ट वाली रहेगा हमारा बटन वन जो है प्रीवियस का रहेगा, तो हम यहाँ पे टेक्स्ट इसका नेम रख देते हैं प्रीवियस बटन। तो प्रीवियस या प्रीव्यू करके आप देख प्री प्रीवियस करके हम इसका नेम रख देते हैं यहाँ पे, और यहाँ पे नेक्स्ट बटन हम इसका नेम रख देते हैं। तो हम नेक्स्ट कर देते हैं यहाँ पे। तो उसके बाद इस लीनियर का जो है यहाँ पे ग्रेविटी हम कर देते हैं सेंटर हॉरिजॉन्टल, या आप कर सकते हैं सेंटर वर्टिकल सेंटर।
सॉरी गाइस, यहाँ पे क्लिक करके सेंटर वर्टिकल, तो ये हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे जो लीनियर हमारा सेंटर का है ये वाली, उसका जो है वेट हम यहाँ पे कर देंगे वन, तो ये हमारा आ जाएगा गाइस। उसके बाद एक टेक्स्ट व्यू ले लेते हैं। टेक्स्ट व्यू का आप चाहें तो यहाँ पे साइज़ इंक्रीज़ कर सकते हैं और यहाँ पे हम यहाँ पे हम इसे बोल्ड कर देते हैं थोड़ा सा। कलर पहले यहाँ पे रेड कर देते हैं, उसके बाद यहाँ पे बोल्ड कर देते हैं स्टाइल। बस यहाँ पे कोई भी डिजाइनिंग नहीं करने वाला हूँ, आप डिजाइनिंग कर सकते हैं इसमें। उसके बाद इवेंट में जाएंगे, यहाँ पे लॉजिक सेट करेंगे। तो सिंपली आपको करना क्या होगा, हम मोर ब्लॉक को यूज़ करेंगे सबसे पहले। तो मोर ब्लॉक पे सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे नीचे में प्लस वाले पे क्लिक करके हम मोर ब्लॉक को ऐड करेंगे। तो सिंपल यहाँ पे मोर ब्लॉक ऐड करना है, डायरेक्टली यहाँ पे मोर ब्लॉक इसका नेम रख देते हैं, आप कुछ भी रख सकते हैं इसका। तो मैं मोर ब्लॉक इसका नेम यहाँ पे टाइप कर देता हूँ और ऐड कर देता हूँ। यहाँ पे कुछ नहीं करना है गाइस, सिंपली क्या करेंगे हम कि एक वेरिएबल नंबर को ऐड करेंगे। तो नंबर में यहाँ पे सेलेक्ट है ऑटोमेटिक, हम इसका एन करके नेम दे देते हैं, नंबर भी आप दे सकते हैं, तो एन हम दे देते हैं सिंपली। और यहाँ पे सबसे पहले क्या करते हैं कि इंक्रीज करवा देते हैं हम नंबर को, ठीक है। उसके बाद आप जितने भी टेक्स्ट शो करवाना चाहते हैं उतने टेक्स्ट शो करवाने के लिए आपको इफ देन का ब्लॉक लाना पड़ेगा गाइस। तो यहाँ पे देख सकते हैं, मैं एग्जाम्पल के लिए थ्री ले लेता हूँ या फोर भी ले सकते हैं आप, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगा। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, उसके बाद यहाँ पे क्या करेंगे कि हम सिंपली यहाँ पे जाएंगे ऑपरेटर में और इक्वल टू का ऑप्शन दिख जाएगा, ये वाली ब्लॉक लाएंगे और इस ब्लॉक को हम सेट करेंगे इस तरह से। और सेट करने के बाद हम नंबर वेरिएबल को यहाँ पे एन करके सिंपली यहाँ पे देख सकते हैं, और यहाँ पे हम सिंपली कर देंगे जीरो से स्टार्ट करेंगे, zero one two three, three करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं गाइस हम क्या करेंगे कि हमारा जब यहाँ पे जब थ्री में आएगा तो फिर से स्टार्ट करवा सकते हैं, फिर से स्टार्ट नहीं करवाएंगे। यहाँ पे यहाँ पे क्या करेंगे कि सभी में हम यहाँ पे टेक्स्ट को लाएंगे इस तरह से, टेक्स्ट व्यू, और टेक्स्ट व्यू वन को हम सेलेक्ट कर देंगे गाइस, ठीक है। तो यहाँ पे आपको टेक्स्ट को टाइप कर देना है सिंपली। अब जो भी टेक्स्ट आपके पास है, हम मैं यहाँ पे welcome to Android bulb channel में टाइप कर देता हूँ। उसके बाद हेलो गुड फीचर। आप भी इसमें लंबा टेक्स्ट को टाइप कर सकते हैं या पेस्ट कर सकते हैं कहीं से कॉपी करके। The end, मैं इसका यहाँ पे टेक्स्ट सिर्फ लिया हूँ गाइस। अब क्या होगा कि यहाँ पे हमारा, यहाँ पे क्या करेंगे कि सबसे पहले हम बटन को यहाँ पे देख सकते हैं गाइस। सबसे पहले हमारा क्या होगा कि बटन यहाँ पे हमारा फॉल्स अनेबल करेंगे लास्ट वाले में और स्टार्टिंग में, तो जीरो में देख सकते हैं और यहाँ पे लास्ट में हम फॉल्स करेंगे। तो यहाँ पे हम सिंपली क्या करेंगे, बटन वन को लेंगे, जो हमारा बटन वन जो है हमारा ये है हमारा प्रीवियस वाले, और बटन टू हमारा जो है नेक्स्ट वाले बटन है। तो हम यहाँ पे फॉल्स कर देंगे गाइस। यहाँ, यहाँ पे देख सकते हैं गाइस, ये बटन को हम फॉल्स कर देंगे दोनों को यहाँ पे। इसलिए हम यहाँ पे फॉल्स कर रहे हैं गाइस क्योंकि हमारा जब प्रीवियस बटन जब लास्ट हो जाएगा, मतलब स्टार्टिंग में बैक होगा, तो उसके पीछे कोई भी टेक्स्ट नहीं रहेगा, तो हमारा फॉल्स हो जाएगा ऑटोमेटिक, और लास्ट में हमारा जो है फॉल्स हो जाएगा, यहाँ पे टेक्स्ट हो जाएगा। तो, तो आपका जितना भी आप और भी ऐड करना चाहेंगे तो ऐड कर सकते हैं, लेकिन आपको ध्यान रखना है नेक्स्ट वाले में, लास्ट वाले में आपको ये वाली करना है और स्टार्टिंग में ये रहेगा ही, तो ये आपको ध्यान रखना है गाइस। तो ये हो गया। यहाँ पे करने के बाद यहाँ पे कुछ नहीं करना है गाइस, यहाँ पे सिंपली जाना है बटन में, व्यू में जाना है, बटन वन जो हमारा प्रीवियस का है। तो सबसे पहले हमारा यहाँ पे बटन में क्या होगा, डिक्रीजिंग ऑर्डर में हम यहाँ पे ब्लॉक को सेट कर देंगे तो हमारा डिक्रीज होगा। और प्लस में यहाँ पे क्या करेंगे कि हमने जो बटन फॉल्स किया था बटन टू को हम यहाँ पे जो नेक्स्ट बटन है उसे हमारा यहाँ पे ट्रू कर देंगे गाइस। और यहाँ पे बटन टू हम ट्रू करेंगे, उसके बाद यहाँ पे जो मोर ब्लॉक हमने ऐड किया उसे यहाँ पे लाएंगे इस तरह से। सेम आपको क्या करना है कि आपको बटन टू में क्या करना है कि यहाँ पे इंक्रीजिंग ऑर्डर में कर देना है, ताकि आपका जो है ये ब्लॉक सेट करेंगे। और यहाँ पे हम बटन वन को ट्रू करेंगे गाइस इस तरह से, तो यहाँ पे ट्रू कर देते हैं। उसके बाद मोर ब्लॉक को यहाँ पे लाएंगे हम इस तरह से। अब क्या होगा कि फर्स्ट टाइम हमारा एप्लीकेशन ओपन हो तो हमारा कुछ टेक्स्ट जो है फर्स्ट वाली टेक्स्ट शो हो, तो उसके लिए हम ऑन क्रिएट में जाएंगे। ऑन क्रिएट में जाने के बाद हमको सिंपली क्या करना है कि यहाँ पे नंबर को सेलेक्ट कर देना है कि हमारा जो है जीरो वाले टेक्स्ट वाले जो नंबर है वो हमारा शो हो जाए, और यहाँ पे हम इनिशियलाइज करेंगे वो वाली। तो हमारा हो गया गाइस। बस यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना है, बस आपका यहाँ पे रेडी हो चुका है। तो चलिए हम इसे रन करके आपको दिखा देते हैं कि ये कैसा मतलब वर्क करता है या नहीं। तो सो देख सकते हैं यहाँ पे हम ओपन करेंगे गाइस तो देख सकते हैं यहाँ पे हेलो जो है ऑटोमेटिक शो हो रहा है फर्स्ट वाली। उसके बाद अगर आप अभी प्रीवियस वाले बटन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे ऑटोमेटिक जो है ये आपका फॉल्स नहीं हो रहा है। लेकिन अगर आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट शो होगा, लेकिन यहाँ पे फॉल्स हो रहा है। तो यहाँ पे एक सेकेंड गाइस देख लेते हैं क्या प्रॉब्लम है। तो चेक कर लेते हैं यहाँ पे प्रीवियस बटन वन टू, ठीक है। उसके बाद हमारा यहाँ पे चेक कर लेते हैं, एक सेकेंड गाइस मैं चेक कर लेता हूँ, फिर मैं आपको बताता हूँ। सो गाइस यहाँ पे हमने एक मिस्टेक किया गया है गाइस कि यहाँ पे इंक्रीज करवा दिया है। यहाँ पे देख सकते हैं ये वाली इंक्रीजिंग वाले हमें नहीं यूज़ करना है इसमें मोर ब्लॉक में, क्योंकि हमारा मोर ब्लॉक है यहाँ पे। अगर हम पहले ही इंक्रीज करवाएंगे तो यहाँ पे हमारा जो है बटन क्लिक होगा, तो प्रीवियस बटन में बैक कैसे होगा, डिक्रीज कैसे होगा, क्योंकि हम यहाँ पे डबल करवा रहे हैं गाइस। तो यहाँ पे इंक्रीजिंग डबल करवा रहे हैं और इसलिए हमारा यहाँ पे प्रॉब्लम आ रही थी। तो बाय मिस्टेकली हमने ये वाली ब्लॉक सेट कर दिया है, तो हम इसे डिलीट कर देते हैं गाइस। सिंपली इंक्रीजिंग वाले ब्लॉक को यहाँ पे यहाँ पे डिलीट कर देते हैं। बस यहाँ पे कुछ नहीं करना है गाइस, बस यहाँ पे यही आपका प्रॉब्लम आ रहा था। तो चलिए इसे सेव करके रन करते हैं गाइस, फिर मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे। तो तब तक के लिए वीडियो को पॉज कर लेता हूँ ताकि आप इजीली देख सको, वीडियो लंबा ना हो। सो देख सकते हैं फाइनली मैं यहाँ पे इंस्टॉल कर लिया हूँ। फिर से ओपन करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे देख सकते हैं welcome to Android bulb channel, जो फर्स्ट हमारा टेक्स्ट था वो शो हो गया। और यहाँ पे प्रीवियस वाले बटन जो है हमारा अभी फॉल्स है। अगर नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हेलो आ गया, उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो गुड फीचर, उसके बाद द एंड आ गया। और यहाँ पे देख सकते हैं लास्ट में हमारा जो है यहाँ पे नेक्स्ट बटन फॉल्स हो गया, यहाँ पे इस, ये क्लिक नहीं काम करेगा। फिर प्रीवियस पे क्लिक करेंगे तो प्रीवियस पे आप जा सकते हैं इसी तरह से। तो आई होप ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रहा होगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए ट्यूटोरियल के साथ, तब तक के लिए bye bye, tata, thanks for watching.